जैसे अगर हम एक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का उदाहरण लेते हैं कैल्शियम का, तो कैल्शियम में जैसे 20 है तो 2 8 8 2 करते हैं। तो यहाँ पर देखिए चूँकि तीसरी कक्षा की जो क्षमता है वो 18 इलेक्ट्रॉन की है, लेकिन फिर भी इसमें बाह्यतम कोश में 2 भरने के बाद ही यदि बचेगा तब हम इसे डालेंगे। लेकिन अगर हमारे पास बाह्यतम कोश के लिए दो इलेक्ट्रॉन नहीं बच रहा है तो हम तीसरे कोश में क्षमता होने के बावजूद भी आठ से ज़्यादा नहीं भर सकते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाते समय बोरबरी की योजना का एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है। बोरबरी की योजना के माध्यम से यदि हम विभिन्न तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को समझें तो सबसे पहले हम देखते हैं हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन में देखिए एक नाभिक है और इसके बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। जब हीलियम की बात करते हैं तो हीलियम में यहाँ देखते हैं एक नाभिक है और इसके बाद वाले कोश में दो इलेक्ट्रॉन है, यानी जस्ट बाद वाले कोश में दो इलेक्ट्रॉन उपस्थित है। लिथियम की बात करें तो लिथियम में एक नाभिक है और उसके बाद हम देख रहे हैं दो कोश है, तो पहले कोश में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे कोश में एक इलेक्ट्रॉन। इसी तरह से बेरिलियम, बेरिलियम में चार होता है परमाणु क्रमांक, तो जब इसमें इलेक्ट्रॉन का वितरण किया जाएगा तो इसके नाभिक में हम देख रहे हैं नाभिक के बाद पहली जो कक्षा है उसमें दो इलेक्ट्रॉन और उसके बाद वाली कक्षा में भी दो इलेक्ट्रॉन। जब हम बोरॉन की बात करेंगे तो बोरॉन में नाभिक के बाद जो पहली कक्षा होगी उसमें दो इलेक्ट्रॉन और बाहर वाले कोश पे तीन इलेक्ट्रॉन। बोरॉन परमाणु को देखते हैं तो यदि हम बोरॉन परमाणु में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या लिखना चाहें तो वह तीन होगा, क्योंकि बोरॉन के बाह्यतम कोश में तीन इलेक्ट्रॉन उपस्थित है। इसके बाद आता है कार्बन। कार्बन का जो परमाणु क्रमांक है वो है छः। जब इलेक्ट्रॉन का वितरण होता है तो दो एवं चार, तो नाभिक, नाभिक के बाद वाली कक्षा में दो और इसके बाद वाली कक्षा में चार, तो दो और चार, ये इस तरह से, तो इसमें भी संयोजी इलेक्ट्रॉन चार होगा। कार्बन के बाद आता है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का जो परमाणु क्रमांक है वो है सात। इसमें जब इलेक्ट्रॉन का वितरण किया जाता है तो दो और पाँच, तो आप देखिए नाभिक, नाभिक के बाद वाली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और इसके बाद वाली कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन है, यानी नाइट्रोजन के संयोजी इलेक्ट्रॉन जो है वो पाँच होते हैं। नाइट्रोजन के बाद जो नाइट्रोजन के बाद जो अगला तत्व है आठ परमाणु क्रमांक युक्त, वो है ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन जो है इसमें हम देख रहे हैं नाभिक है, इसके बाद पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और बाद वाली कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन, दो और छः।
ऑक्सीजन के बाद है फ्लोरीन। तो फ्लोरीन जो है उसमें नौ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक वितरण जो है पहली कक्षा में दो और दूसरी कक्षा में सात। तो संयोजी इलेक्ट्रॉन यदि पूछा जाए तो हम लिखेंगे सात। तो फ्लोरीन में पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन। इसके बाद आता है नियॉन। नियॉन में पहली कक्षा में हम देख रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन है और इसके बाद वाली कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन है। नियॉन के बाद परमाणु क्रमांक 11 वाला तत्व है सोडियम। तो सोडियम में हम देख रहे हैं दो आठ एक, तो इसमें तीन कक्षाएँ हैं। तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, इसके बाद वाली कक्षा में आठ और इसके बाद वाली कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो इसमें जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम देखते हैं तो दो आठ एक, पहली कक्षा में दो, दूसरे में आठ और तीसरे में एक है। मैग्नीशियम, इसका परमाणु क्रमांक होता है बारह। जब हम इलेक्ट्रॉन का वितरण देखेंगे तो दो आठ दो होता है। पहली कक्षा में दो, उसके बाद वाली कक्षा में आठ और लास्ट वाली कक्षा में हम देखते हैं दो, तो दो आठ दो। तो मैग्नीशियम में यदि कहा जाए कि कितने कोश हैं तो हम कहेंगे कि मैग्नीशियम में तीन कोश हैं, के एल एम। इसमें जो संयोजी कोश है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो होती है। मैग्नीशियम के बाद आता है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम का जो परमाणु क्रमांक है वो होता है तेरह। इसे भी हम तीन अलग-अलग कोश में वितरित करते हैं, दो आठ तीन, यानी पहले कोश में होगा दो, इसके बाद वाले कोश में आठ और जो अंतिम कोश है उसमें हम देख रहे हैं तीन। एल्यूमिनियम के बाद जो अगला तत्व है वो है सिलिकॉन, जिसका परमाणु क्रमांक होता है चौदह, यानी इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या हम कह सकते हैं चौदह है। तो इसमें नाभिक के बाद पहला कोश होगा उसमें दो, इसके बाद आठ और इसके बाद चार। तो इसमें भी हम देख रहे हैं कि संयोजी कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है चार। इसके बाद आता है फास्फोरस, जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या है पंद्रह। तो जब हम पहले कोश में किसी भी तत्व का देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो उसमें पहले कोश में दो ही इलेक्ट्रॉन आ रहा है। उसके बाद यदि इलेक्ट्रॉन है तो दूसरे कोश में आठ है, उसके बाद जो बच रहा है उसे हम तीसरे कोश में डाल दे रहे हैं। तो इसी क्रम में जब हम फास्फोरस को देखते हैं तो पंद्रह है परमा, परमा, पंद्रह इसमें इलेक्ट्रॉन है, दो आठ पाँच, पहले कोश में दो, दूसरे कोश में आठ और तीसरे में पाँच। इसके बाद अगला तत्व है सल्फर, इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या सोलह है। जब हम इसे वितरित करते हैं तो दो आठ छः, यानी पहले कोश में दो, दूसरे में आठ और तीसरे में छः, तो दो आठ छः, तो इस तरह से ये सल्फर हो गया। सल्फर के बाद है क्लोरीन। यदि हम क्रमबद्ध रूप से चल रहे हैं तो इसमें क्लोरीन में जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो है सत्रह। विभाजित करने पर दो आठ एवं सात है। पहले कोश में दो, इसके बाद आठ और अंत में आता है सात, यानी इसमें भी हम देखें तो संयोजी कोश यानी कि तीसरा जो कोश है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या सात होती है।
इसके बाद आर्गन, आर्गन जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है 18। तो निश्चित रूप से हम पहले कोश में 2 भरेंगे, दूसरे कोश में 8 और तीसरे कोश में 8। तो 2 8 8 18 इलेक्ट्रॉन वितरित हो गए तीन अलग-अलग कोशों में। अब बात होती है पोटेशियम की। पोटेशियम जो है इसका परमाणु क्रमांक या इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या लगभग, इसमें जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो 19 है। तो जो हमने एक बिंदु पढ़ा था कि जो अंतिम कक्षा के पहले वाला कोश है उसमें हम 8 इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा की क्षमता होने के बावजूद भी हम 8 कब तक नहीं भर सकते जब तक कि अंतिम कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन ना भर लें। तो इसी सिद्धांत का पालन यहाँ पर किया जाएगा। तो जैसे पोटेशियम 19 है तो 2, 8, फिर 8 और 1, चूँकि बाह्यतम कोश में हम देख रहे हैं कि एक ही है तो एक ही है तो हम यहाँ पर इसको बिना 2 किए एक्स्ट्रा बचेगा तब हम इधर अंदर लाएंगे, नहीं बच रहा है तो हम इसको चौथे कोश में ले जाएंगे। तो तीसरे कक्षा की क्षमता भले है 18 इलेक्ट्रॉन की, लेकिन चूंकि यहाँ पर हम 8 ही भर सकते हैं, उसका कारण ये है कि अंतिम कक्षा में अभी तक 2 इलेक्ट्रॉन भराया नहीं है। जब तक ये 2 इलेक्ट्रॉन नहीं भरेगा तब तक हम बचे हुए इलेक्ट्रॉन को तीसरे में नहीं डाल सकते। इसी क्रम में हम कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम का जो इलेक्ट्रॉन्स है वो 20 है कैल्शियम में, तो इसमें भी 2 8 8 2, तो यहाँ भी पहले कोश में 2, दूसरे में 8 और तीसरे में फिर से 8 भरेंगे, क्योंकि यहाँ अंतिम कोश में अब 2 भर रहे हैं, क्योंकि 2 ही इलेक्ट्रॉन अब शेष बच रहा है। तो जब तक वो 2 पूरा नहीं हो जाता है तब तक हम 8 को नहीं बढ़ा सकते, इसलिए 2, 8, 8 और 2, तो ये पूरा क्रमबद्ध रूप से भर देते हैं। तो कैल्शियम में यदि हम बात करें और पोटेशियम में बात करें तो हम यहाँ देख रहे हैं कि 4 कोशों में वितरण हुआ इलेक्ट्रॉन का, के, एल, एम, एन। और यहाँ पर जो अंतिम कोश है यानी कि संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो पोटेशियम में 1 है और जो कैल्शियम है इसमें 2 है। जैसा कि हमने देखा कि विभिन्न परमाणुओं की जो स्थिति होती है यानी परमाणु के अंदर जितने भी कक्षाएं होती है उनमें इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस प्रकार से होता है। अब हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में ये जो अलग-अलग कक्षाएं होती हैं जिसे हम के, एल, एम, एन कहते हैं, इनमें इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस प्रकार होता है। तो जब हम विभिन्न तत्वों के लिए अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक वितरण देखेंगे कि किस प्रकार से अलग-अलग कोशों में इलेक्ट्रॉनों का विन्यास होता है और साथ ही इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या अर्थात इसमें जो बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो कितनी होती है, इसे हम एक चार्ट के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस चार्ट में हमने क्या-क्या बनाया है, कौन-कौन से, अ, स्टेप्स में कौन-कौन से बिंदु के आधार पर हम इसे समझेंगे। तो सबसे पहले है तत्व का नाम, इसके बाद तत्व का प्रतीक चिन्ह, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, साथ ही कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों का वितरण, यानी के, एल, एम, एन जो अलग-अलग शेल है या कक्षाएँ हैं उनमें इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस प्रकार से होगा। इसके बाद हम देखेंगे जितनी भी कक्षाएँ हैं उन कक्षाओं को मिलाकर या उन कक्षाओं में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या के आधार पर यदि हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को बनाएँगे तो वह किस प्रकार होगा। साथ ही इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या को भी हम कैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर समझ सकते हैं, इसे भी हम ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम उदाहरण लेते हैं हाइड्रोजन का। तो हाइड्रोजन जो है इसके लिए प्रतीक चिन्ह H है और इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो एक है। जब इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक है यानी इसमें पहला कोश K है और इस K में इलेक्ट्रॉन होगा एक। साथ ही इसका जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएँगे तो वो होगा एक। इसमें चूंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है तो इसका जो बाह्यतम कोश है वही इसका K है और इसलिए इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या भी होगी एक। इसी प्रकार हम लिथियम के लिए देखेंगे। लिथियम प्रतीक चिन्ह Li, इसमें दो कोश हैं, एक K है और एक L है। तो पहले कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉन जो है वो दो होता है। इसे हमने टू एन स्क्वायर जो बोरबरी के नियम के आधार पर हमने पढ़ा था कि यदि पहले कोश में इलेक्ट्रॉन है तो फिर टू इंटू वन का स्क्वायर होगा, तो पहले कोश में हम दो इलेक्ट्रॉन डालेंगे। अब चूंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो तीन है तो शेष जो बचा एक इलेक्ट्रॉन वो एल शेल में जाएगा, एल कक्षा में जाएगा। अब इसमें बाह्यतम कोश जो है वो एल है और इसमें जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखेंगे तो दो और एक होगा और बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन जो है वो एक होगा। अगला हम देखेंगे कार्बन। कार्बन का जो प्रतीक चिन्ह है वो है सी। इसका जो इलेक्ट्रॉन है वो है छः, यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो इसमें छः है। तो इसमें के कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और एल कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होगा। और जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे तो दो एवं चार लिखेंगे। और चूंकि इसमें बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो चार है, अर्थात इसमें संयोजी, चूंकि इसमें बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या चार है तो इसके संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी चार होगी। साथ ही ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का जो प्रतीक चिन्ह है वो है ओ। इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या है आठ। पहले कोश यानी के कोश में इलेक्ट्रॉन होगा दो और दूसरे कोश में इलेक्ट्रॉन होगा छः। छः और दो हो गया आठ, यानी कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या इसमें आठ है। पहले कोश में दो और दूसरे कोश में हमने लिखा छः। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब हम लिखेंगे तो दो कॉमा छः होगा। अब इसके बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः है तो आप निश्चित रूप से संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या को भी लिखेंगे छः। वैसे ही सोडियम के बारे में हम देखते हैं। सोडियम Na इसका प्रतीक चिन्ह है, इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या ग्यारह है। अब हम देख रहे हैं कि अब जो इलेक्ट्रॉन है वो तीसरे कोश में भी प्रवेश करता है। पहले कोश यानी कि के में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या होगी दो शेष अब बच गया 9 इलेक्ट्रॉन। इसमें हम देखते हैं दूसरे कोश में यानी एल कोश में होगा 8 और एम कोश में होगा 1। इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा सोडियम का 2 8 1 और संयोजी कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी 1। इसी प्रकार एल्यूमिनियम जिसका प्रतीक चिन्ह है Al, इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या है 13। 13 इलेक्ट्रॉन है। इसमें जब हम वितरण देखते हैं तो पहले कोश में यानी के कोश में होगा 2 इलेक्ट्रॉन, दूसरे कोश में हम देखते हैं 8 इलेक्ट्रॉन और तीसरे कोश में हम देखते हैं 3 इलेक्ट्रॉन। तो 2, 8 और 3 इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे। चूंकि इसमें बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 3 है यानी संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉन होंगे 3। इसी प्रकार हम देखते हैं फास्फोरस यानी कि P, प्रतीक चिन्ह फास्फोरस का P होता है। इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी 15। पहले कोश में इलेक्ट्रॉन 2 यानी के कोश में इलेक्ट्रॉन होंगे 2, दूसरे कोश में इलेक्ट्रॉन होगा 8, बच गया 5 इलेक्ट्रॉन। तो जो इसका तीसरा कोश है यानी कि एम कोश, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन होंगे 5। तो फास्फोरस के लिए जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनेगा वो होगा 2 8 5। अब इसमें बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन हो गया 5, तो संयोजी कोश के लिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी होगी 5। अगला हम देखते हैं क्लोरीन। क्लोरीन जो है इसका प्रतीक चिन्ह है Cl। इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या है 17। जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे, इलेक्ट्रॉनों का वितरण अलग-अलग कोश में लेंगे, तो पहले कोश में निश्चित रूप से यहाँ भी 2 इलेक्ट्रॉन होगा, दूसरे कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉन 8 होगा, जो हमने बोरबरी नियम में पढ़ा है टू इंटू एन स्क्वायर। तो एन यदि 2 है यानी 2 दूना 4 और 4 दूनी 8 इलेक्ट्रॉन हो गया। अब बचा इलेक्ट्रॉन 7, तो वो होगा एम कोश में यानी तीसरे कोश में हो गया इलेक्ट्रॉनों की संख्या 7। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनेगा 2 8 7 और संयोजी कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 7 है। इसका बाह्यतम कोश जो है वो एम कोश है और एम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 7 है, तो इसलिए संयोजी कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 7 लिखी जाएगी। अगला हम यहाँ पर देख रहे हैं आर्गन। आर्गन का जो परमाणु क्रमांक है वो है 18 और इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो ए आर के रूप में हम लिखेंगे और परमाणु क्रमांक 18 कह रहे हैं यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी यहाँ पे 18 है और प्रोटॉन की संख्या भी 18 ही होगा। चूँकि हम यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक वितरण देख रहे हैं तो पहले कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी 2, दूसरे कोश में इलेक्ट्रॉन होगा 8 और तीसरे कोश में भी इलेक्ट्रॉन होगा 8। अब हम देख रहे हैं कि इसका जो तीसरा कोश है वह 8 इलेक्ट्रॉन युक्त हो गया, यानी 2, 8, 10 और 8 18। जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो 2, 8, 8 होता है। इसमें बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 8 होगी।
इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या यदि गिनी जाएगी तो वो इसे आठ ही गिना जाएगा। इसके बाद है पोटेशियम। पोटेशियम का जो परमाणु क्रमांक है वो होगा 19 और पोटेशियम का जो परमाणु क्रमांक है वह 19 होता है और पोटेशियम का प्रतीक चिन्ह के है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या 19। अब चूंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पहले कोश में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे कोश यानी कि एल कोश में आठ इलेक्ट्रॉन, तीसरे कोश में भी आठ इलेक्ट्रॉन और जो ये चौथा कोश है वहाँ पर होगा एक इलेक्ट्रॉन। हमने इस नियम को पहले ही बोरबरी योजना के तहत देखा था कि जो बाह्यतम कोश है उसमें इलेक्ट्रॉन जब जाता है तो उसके जस्ट पहले वाले कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या आठ होगी, तभी आगे के लिए इलेक्ट्रॉन प्रवेश करता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गया, अब ये इलेक्ट्रॉन जो है वो अगले कोश में चला जाता है। अब हम देख रहे हैं इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ आठ एक, तो ये उन्नीस हो गया। अब पोटेशियम के लिए भी संयोजी इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होगी वो होगी एक। अगला देखते हैं कैल्शियम। कैल्शियम प्रतीक चिन्ह है सी ए और इसमें जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो है बीस। इसमें भी हम पहले कोश यानी कि के कोश में लिखते हैं इलेक्ट्रॉन दो, एल में लिखते हैं आठ, एम में लिखते हैं आठ और एन में लिखते हैं दो, क्योंकि अब हम देख रहे हैं कि चूंकि इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं है, बीस ही है। अब इस बीस इलेक्ट्रॉन को जब हम वितरण करते हैं तो तीसरे कोश में कम से कम आठ इलेक्ट्रॉन होना ही चाहिए, तभी इलेक्ट्रॉन जो है अगले कोश में जाता है। तो बाह्यतम कोश के जस्ट पहले वाले कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो गई आठ। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो दो आठ आठ दो होगा और संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या यदि यहाँ पर काउंट होती है तो वो होगी दो। तो इस प्रकार हमने इस पूरे सारणी के आधार पर ये समझा कि कैसे इलेक्ट्रॉनों का वितरण होता है अलग-अलग कोशों में और कैसे हम इन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या की गिनती भी कर सकते हैं, या हम इलेक्ट्रॉनिक वितरण के आधार पर, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर किसी भी तत्व के संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या को किसी भी परमाणु में उपस्थित संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या को हम आसानी से बता सकते हैं। तो इस सारणी से हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को बहुत अच्छी तरह से समझा और संयोजी इलेक्ट्रॉनों को किस प्रकार पहचानते हैं वो भी हमने समझा। इसके बाद हम समझेंगे परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक क्या है, साथ ही द्रव्यमान संख्या या द्रव्यमान जो है किसी परमाणु का वो किस चीज़ पर निर्भर करता है, इसे हम समझेंगे। तो हमने प्रयोग से ये समझा कि गोल्डस्टीन नामक जो वैज्ञानिक है उन्होंने 1886 में कैनाल किरणों की खोज की।
उसमें उन्होंने देखा कि ये जो किरणें होती हैं ये धनावेशित कणों से बनी होती है, मतलब इस इन किरणों में जो आवेश है, जिन कणों को हम देख रहे हैं इन कैनाल किरणों में, उन कणों पर धनावेश होता है। तो यहीं से उन्होंने एक अपरमाणु कण, जो परमाणु के अंदर एक और कण है प्रोटॉन, उसकी खोज इन्होंने की। तो प्रोटॉन पर धन आवेश होता है, यह पता चला। इसके बाद हम देख रहे हैं कि प्रोटॉन का आवेश जो है वो इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर है, परंतु यह विपरीत आवेश है। चूँकि हमने ये देखा कि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो ऋणावेशित होते हैं और प्रोटॉन जो है वो धनावेशित होता है। तो किसी भी परमाणु में जितनी संख्या में प्रोटॉन होते हैं उतनी ही संख्या में इलेक्ट्रॉन होता है, लेकिन इनमें जो आवेश होता है वो विपरीत होता है। यानी अगर मान लीजिए 11 प्रोटॉन है, यानी धन आवेश 11 है सोडियम के लिए अगर हम देखें तो इसमें 11 ही इलेक्ट्रॉन होगा, यानी 11 ऋणावेश भी होता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि किसी भी उदासीन परमाणु की जब बात होती है तो जितनी संख्या में धनावेश होता है उतनी ही संख्या में ऋणावेश भी होता है। 1932 में जे चैडविक नामक जो वैज्ञानिक है उन्होंने एक और अपरमाणु कण की खोज की जिसे न्यूट्रॉन नाम दिया गया, और इस न्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो प्रोटॉन के बराबर था। लेकिन उन्होंने ये पाया कि ये जो न्यूट्रॉन कण है इस पर किसी प्रकार का कोई आवेश नहीं है, द्रव्यमान तो है लेकिन इस पे किसी प्रकार का आवेश नहीं है। तो जितने भी परमाणु हैं हाइड्रोजन को छोड़कर सभी परमाणुओं के नाभिकों में ये न्यूट्रॉन जो है वो देखा गया। हाइड्रोजन एक ऐसा परमाणु है जिसमें कि न्यूट्रॉन नहीं होता है। आगे हम देखेंगे कि किस प्रकार ये हाइड्रोजन परमाणु के दूसरे अन्य जो रूप हैं वहाँ पर ये होता है, लेकिन हम यदि बेसिक हाइड्रोजन परमाणु की बात करते हैं तो वहाँ पर ये न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता है, लेकिन जितने भी शेष दूसरे अन्य तत्व हैं उनमें ये न्यूट्रॉन पाया ही जाता है। तो परमाणु के अंदर हमने देखा कि प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, तो ये सारे अपरमाणु कण इसके अंदर होते हैं। अब हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में जो परमाणु है उसके नाभिक में कौन-कौन से कण हैं और इसके कोश में कौन-कौन से कण हैं। तो इसके नाभिक में हमने देखा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, और इलेक्ट्रॉन जो है इस परमाणु के चारों ओर घूमते रहते हैं, कक्षाओं में स्थित रहते हैं। चूँकि परमाणु के अंदर नाभिक और नाभिक के चारों ओर जो भी कक्षा है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना होती है वहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन लगातार घूमते रहते हैं।
तो उदासीन परमाणु जो है उसमें प्रोटॉन और जो इलेक्ट्रॉन है उसकी संख्या बराबर होती है, आवेश अलग-अलग होता है। तो परमाणु में उपस्थित जितने भी प्रोटॉन होते हैं, कुल प्रोटॉन की संख्या, इसे ही कहा जाता है परमाणु संख्या। तो किसी भी परमाणु में उपस्थित जो प्रोटॉन की संख्या होगी वही होगी परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक। जैसे यदि हम ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन में यदि आठ प्रोटॉन है तो आठ ही इसका परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या होगा। यदि हम क्लोरीन की बात करें तो क्लोरीन में यदि सत्रह प्रोटॉन है तो इसका अर्थ है कि क्लोरीन का जो परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक है वह सत्रह ही होता है और इसे जेड से प्रदर्शित करते हैं। इसी प्रकार से जब हम परमाणु द्रव्यमान की बात करते हैं तो किसी भी परमाणु के नाभिक में जो प्रोटॉन है और जो न्यूट्रॉन है, इनका जो योग होगा इसी के आधार पर परमाणु द्रव्यमान को ज्ञात करते हैं। इसे हम द्रव्यमान संख्या भी कहते हैं। तो किसी भी परमाणु के नाभिक में उपस्थित जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या है उसका योग होगा द्रव्यमान संख्या परमाणु के लिए। किसी भी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन की संख्याओं का योग कहलाता है द्रव्यमान संख्या। तो द्रव्यमान संख्या को नापने की जो इकाई है उसे हम यूनिफाइड मास कहते हैं, जिसे हम स्मॉल you से दर्शाते हैं। और नाभिक में उपस्थित जो कण है, जितने भी बेसिक जो कण होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, अवपरमाणु कण जिसे कहा जाता है, इन्हें हम प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कह रहे हैं, उसके नाभिक में उपस्थित जो कण है। और इन्हें हम सम्मिलित रूप से, चूँकि यह नाभिक यानी न्यूक्लियस में पाए जाते हैं, तो न्यूक्लियॉन भी सम्मिलित रूप से इसे कह सकते हैं। यानी किसी भी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को हम सम्मिलित रूप से न्यूक्लियॉन भी कह सकते हैं, क्योंकि ये न्यूक्लियस यानी नाभिक में पाया जाता है। अब हम ये जानेंगे कि वास्तव में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को हम कैसे दर्शा सकते हैं। तो इलेक्ट्रॉन को ई माइनस यानी ई के ऊपर ऋणावेश है, प्रोटॉन को पी प्लस के रूप में दर्शा सकते हैं क्योंकि प्रोटॉन पर धनावेश होता है, न्यूट्रॉन के ऊपर कोई आवेश नहीं होता है, द्रव्यमान जरूर होता है। तो चूंकि यदि आवेश के रूप में दर्शाएंगे तो ई माइनस, पी प्लस और एन के ऊपर कोई आवेश नहीं होता है। जब हम किसी तत्व में उसके परमाणु क्रमांक यानी परमाणु संख्या साथ ही उसके द्रव्यमान संख्या को उसके प्रतीक चिन्ह के रूप में दर्शाएंगे तो वह इस प्रकार से होगा। यहाँ पर देखिए, यदि हम एक तत्व का प्रतीक चिन्ह बनाते हैं तो इसके बाईं तरफ नीचे की ओर हमने लिखा इसका परमाणु संख्या और इसमें ऊपर की तरफ लिखते हैं इसकी द्रव्यमान संख्या। तो तत्व का प्रतीक चिन्ह और इसके बाईं ओर हमने लिखा नीचे की ओर इसकी परमाणु संख्या और ऊपर की ओर लिखते हैं द्रव्यमान संख्या। जैसे एक उदाहरण देखेंगे कि सोडियम, सोडियम का जो परमाणु संख्या है वो 11 होता है और जो द्रव्यमान संख्या है वो 23 है। तो इसे हम इस तरह से दर्शाएंगे, Na नीचे लिखेंगे 11 और ऊपर लिखेंगे 23। इसी प्रकार यदि लिथियम एवं कैल्शियम को देखें तो लिथियम के लिए यदि परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या जो है वो होती है 3 और जो इसकी द्रव्यमान संख्या है वो है 6, तो इसे हम ऊपर लिखेंगे, नीचे 3 और ऊपर 6। दूसरा, अगर हम कैल्शियम का उदाहरण लें तो कैल्शियम के लिए जो परमाणु संख्या है वो है 20, तो नीचे लिखेंगे 20 और इसकी द्रव्यमान संख्या होती है 40, तो इसे हम लिखते हैं ऊपर 40। तो इस प्रकार हमने ये जाना कि कैसे किसी भी तत्व में हम प्रतीक चिन्ह के साथ उसके परमाणु संख्या एवं द्रव्यमान संख्या को दर्शाते हैं। तो निश्चित रूप से हमने यहाँ पर यह भी जाना कि न्यूक्लियॉन यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तो यदि हमें प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या पता है तो क्या हम न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात कर सकते हैं? इसे हम जानने का प्रयास करते हैं एक सारणी के माध्यम से। तो यदि हमें अलग-अलग तत्व दिया जाए और उसमें प्रोटॉन की संख्या और द्रव्यमान की संख्या दी जाए तो हम निश्चित रूप से न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक छोटा सा फॉर्मूला भी जानेंगे कि कैसे हम न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसा हमने ये देखा कि प्रोटॉन की संख्या ही उस परमाणु के लिए परमाणु संख्या होती है, तो यदि हम उस परमाणु के द्रव्यमान संख्या में से उसके प्रोटॉनों की संख्या या उसके परमाणु संख्या को घटा दें तो हम न्यूट्रॉन की संख्या को ज्ञात कर सकते हैं। अब हम इस सारणी में उदाहरण के रूप में देखते हैं अलग-अलग तत्व को। तो सारणी में हमने सबसे पहले लिखा है तत्व, इसके बाद हम लिखते हैं प्रतीक चिन्ह, प्रोटॉन की संख्या, इसमें द्रव्यमान संख्या और यहाँ पर हम ज्ञात करते हुए चलेंगे न्यूट्रॉनों की संख्या। तो जब हम सबसे पहले लिखते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का प्रतीक चिन्ह H है, प्रोटॉन की संख्या इसमें 1 है और इसमें द्रव्यमान संख्या भी 1 है। तो चूंकि इसमें प्रोटॉन की संख्या यानी परमाणु संख्या 1 है और द्रव्यमान संख्या भी 1 है, तो द्रव्यमान संख्या में से जो प्रोटॉन की संख्या है या परमाणु संख्या है उसे घटा देते हैं तो मान आता है 0, जिसे हम लिखते हैं न्यूट्रॉन की संख्या की जगह पर 0। अगला लिखते हैं लिथियम। तो लिथियम जो है इसकी, इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो है Li और इसमें प्रोटॉनों की संख्या होती है 3 और द्रव्यमान संख्या जो है वो है 6। तो द्रव्यमान संख्या में से जब प्रोटॉनों की संख्या घटा देंगे तो 6 में से 3 घटाए तो इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या निकल आएगी 3।
कार्बन, कार्बन का प्रतीक चिन्ह है सी, इसमें पर प्रतीक चिन्ह सी है और इसका जो परमाणु संख्या या प्रोटॉन की संख्या है वो है छः और इसमें जो द्रव्यमान संख्या है वो है बारह। तो बारह से छः घटाएंगे तो बारह माइनस सिक्स, बारह से छः घटाएंगे तो बारह से छः घटाने पर न्यूट्रॉन की संख्या निकलती है छः। इसी प्रकार ऑक्सीजन, इसके लिए प्रोटॉनों की संख्या हो गई आठ और द्रव्यमान संख्या है सोलह, तो सोलह से आठ घटाएंगे तो जो न्यूट्रॉन की संख्या है वो होगी आठ। वैसे ही है सोडियम, सोडियम का प्रतीक चिन्ह है Na, जिसमें ग्यारह होगा परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक और परमाणु भार जो है वो है तेईस, तेईस में से ग्यारह घटाएंगे तो ये न्यूट्रॉन की संख्या निकल गई बारह। एल्यूमिनियम, ए एल इसका प्रतीक चिन्ह है। एल्यूमिनियम के लिए जो परमाणु संख्या है वो है तेरह और जो द्रव्यमान संख्या है वो है सत्ताईस, तो सत्ताईस में से तेरह घटाएंगे तो यहाँ होता है चौदह, ये इसकी न्यूट्रॉनों की संख्या होगी। इसी प्रकार है फास्फोरस, इसमें परमाणु संख्या पंद्रह है और जो द्रव्यमान संख्या है वो है इकतीस, तो इकतीस में से पंद्रह घटाएंगे तो यहाँ होता है सोलह। न्यूट्रॉन की संख्या फास्फोरस के लिए हो गई सोलह। इसके बाद हम देखते हैं क्लोरीन। क्लोरीन के लिए जो परमाणु संख्या है, प्रोटॉनों की संख्या है वो है सत्रह और इसमें द्रव्यमान संख्या पैंतीस है। वास्तव में इसकी जो द्रव्यमान संख्या है वो पैंतीस दशमलव पाँच है, लेकिन यहाँ पर पूर्णांक के रूप में लिख दिए पैंतीस। तो पैंतीस में से जब सत्रह घटाते हैं तो ये आता है अठारह, न्यूट्रॉनों की संख्या हो गई अठारह। आर्गन, आर्गन जो है ए आर इसका प्रतीक चिन्ह है, इसमें जो परमाणु संख्या या प्रोटॉनों की संख्या है वो है अठारह और इसमें जो द्रव्यमान संख्या है वो है चालीस, तो चालीस में से अठारह घटाते हैं तो आएगा बाईस। तो यहाँ पर आर्गन के लिए जो द्रव्यमान संख्या है वो है चालीस, तो चालीस में से अठारह घटाने पर न्यूट्रॉनों की संख्या मिलती है बाईस। अगला है पोटेशियम। पोटेशियम के लिए प्रोटॉनों की संख्या उन्नीस यानी परमाणु संख्या उन्नीस और इसमें द्रव्यमान संख्या है उनचालीस, तो उनचालीस में से उन्नीस घटाने पर न्यूट्रॉन की संख्या मिलती है वो है बीस। इसी तरह कैल्शियम, कैल्शियम के लिए प्रतीक चिन्ह है सी ए और इसमें परमाणु संख्या जो है वो बीस है और द्रव्यमान संख्या जो है वो चालीस है, तो चालीस में से बीस घटाने पर जो न्यूट्रॉन की संख्या निकलती है वो है बीस। तो इस प्रकार हमने ये देखा इस सारणी में कि कैसे हम द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉन की संख्या या परमाणु संख्या को घटाकर न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। तो हमने जब रदरफोर्ड परमाणु मॉडल पढ़ा था वहाँ पे हमने ये देखा कि परमाणु का जो नाभिक होता है परमाणु से लगभग 10 के घात में 5 गुना छोटा होता है। तो यहाँ पर हम देखें कि उसके नाभिक में प्रोटॉन भी है, न्यूट्रॉन भी है। सोडियम परमाणु का जो परमाणु आकार होता है वो 1.86 point eight six into ten to the power minus ten metre होता है। तो निश्चित रूप से इसमें जो इसके नाभिक का आकार होगा वह इसकी तुलना में जितना इसका परमाणु आकार है उसकी तुलना में 10 के घात 5 गुना छोटा ही होता है। अब हम समस्थानिक, परमाणु भार और समभारिक के बारे में समझेंगे कि वास्तव में परमाणु भार जो है इनका समस्थानिक एवं समभारिक से क्या संबंध होता है। तो हमने कई बार ये देखा है कि कार्बन जो है वो प्रकृति में कई अन्य रूपों में भी पाया जाता है, जैसे कार्बन 12 भी होता है और कार्बन 14 भी होता है। तो वास्तव में ये इसका कौन सा रूप होता है? तो कार्बन 12 और कार्बन 14 के बारे में जब हम जानते हैं, जब हम देखते हैं, तो इसमें ये पाया गया कि न्यूट्रॉन की संख्या जो है वो अलग-अलग होती है। जैसे कार्बन 12 जो है उसमें न्यूट्रॉन की संख्या 6 है, लेकिन जो कार्बन 14 है उसमें न्यूट्रॉन की संख्या 8 है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर हम ये समझेंगे कि कैसे न्यूट्रॉन की संख्या अलग है और इन रूपों को हम किस नाम से जानते हैं। तो बहुत सारे अन्य दूसरे भी तत्व हैं जो कि प्रकृति में अलग-अलग रूपों में पाए जाते हैं, एक ही तत्व अलग-अलग रूपों में पाए जाते हैं जिनमें कि न्यूट्रॉन की संख्या में भिन्नता होती है। जैसे यदि क्लो-, क्लोरीन की बात करें तो क्लोरीन में भी क्लोरीन जो है वो क्लोरीन जो है वो क्लोरीन 35 भी होता है और क्लोरीन 37 भी होता है। तो ये रूप जो है वो क्या कहलाते हैं? तो ऐसे तत्व जिनके अलग-अलग रूप हैं और जिनमें हम देख रहे हैं कि परमाणु संख्या तो समान है लेकिन जो द्रव्यमान संख्या है उसमें भिन्नता है। तो निश्चित रूप से जो ये द्रव्यमान संख्या में भिन्नता होती है वो न्यूट्रॉन के कारण ही आ रही है। जैसा कि कार्बन में हमने देखा कि कार्बन 12 में जो परमाणु संख्या है वो तो 6 ही होगा और कार्बन 14 में भी परमाणु संख्या 6 ही है, लेकिन कार्बन 12 में न्यूट्रॉन की संख्या 6 है जबकि कार्बन 14 में न्यूट्रॉन की संख्या 8 है। तो समस्थानिक किसी भी तत्व के ऐसे रूप होते हैं जिनमें परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक समान होता है, लेकिन जो द्रव्यमान संख्या है वो भिन्न-भिन्न होती है और यही एक दूसरे के समस्थानिक या आइसोटोप्स कहलाते हैं। जैसे कार्बन 14, कार्बन 12। इसी तरह यदि हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन के भी तीन समस्थानिक होते हैं, जैसे हाइड्रोजन जिसे हम प्रोटियम भी कहते हैं, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। हाइड्रोजन को यदि देखें तो हाइड्रोजन में परमाणु क्रमांक तो एक ही होगा, जो ड्यूटेरियम है उसमें भी परमाणु क्रमांक एक है, ट्राइटियम में भी परमाणु क्रमांक एक होगा, यानी प्रोटॉनों की संख्या एक ही होगी। लेकिन अगर हम प्रोटियम में देखें तो इसमें जो द्रव्यमान संख्या है वो एक होगा, ड्यूटेरियम में द्रव्यमान संख्या दो है और ट्राइटियम में द्रव्यमान संख्या तीन होता है। तो इस तरह से हाइड्रोजन, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम तीन अलग-अलग रूपों में पाया जाता है। तो समस्थानिक जो है इसके बहुत सारे अन्य उदाहरण भी हम समझेंगे। समस्थानिकों को और अच्छी तरह से समझने के लिए हम अन्य और भी उदाहरण को देखेंगे। अब हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि वास्तव में इन समस्थानिकों का हमारे जीवन में क्या उपयोग है। ये जो समस्थानिक होते हैं इनके बहुत ज़्यादा उपयोग है हमारे दैनिक जीवन में। स्वास्थ्यगत दृष्टि से भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। जैसे कोबाल्ट का जो समस्थानिक है वह कैंसर के उपचार में उपयोगी है। साथ ही घेंगा रोग या गॉइटर के उपचार के लिए आयोडीन का जो समस्थानिक है उसे प्रयोग में लाया जाता है। और दूसरे जो अन्य समस्थानिक है जैसे यूरेनियम के जो समस्थानिक है इसका प्रयोग परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में भी किया जाता है। और भी हमारे जीवन में बहुत सारे क्षेत्र हैं जहाँ पर इन समस्थानिकों का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद हम सापेक्षिक परमाणु भार के बारे में समझेंगे। परमाणु भार जो है वो पदार्थ के स्थूल भार और उसमें पदार्थ के कितने परमाणु हैं उनमें संबंध ज्ञात करने का एक तरीका होता है। डाल्टन ने ये बताया कि परमाणु को तौल पाना संभव नहीं था, तो इसलिए सापेक्षिक परमाणु भार जो है यह पद इन्होंने बताया। जब तत्वों की खोज हुई तो ये पाया गया कि हाइड्रोजन जो है वो सबसे हल्का नाभिक वाला तत्व था और हाइड्रोजन परमाणु के भार को उन्होंने एक इकाई माना। तो उसके आधार पर उन्होंने दूसरे तत्वों के परमाणु भार के बारे में गणना करने का प्रयास किया और इसी आधार पर उन्होंने सापेक्षिक परमाणु भार शब्द को बताया। और हाइड्रोजन की अपेक्षा ऑक्सीजन की क्रिया ज़्यादा तत्वों के साथ होती है, इसलिए ऑक्सीजन को इन्होंने मानक बताया, क्योंकि ऑक्सीजन ही ऐसा तत्व है जिसमें हाइड्रोजन के अपेक्षा ऑक्सीजन जो है बहुत सारे तत्वों के साथ योग कर के अलग-अलग यौगिक भी बना सकते हैं। कार्बन 12 के एक परमाणु भार के सापेक्ष सभी तत्वों के परमाणु भार को आज के समय में हम ज्ञात करते हैं, यानी कार्बन 12 एक ऐसा अन्य तत्व आया जिसके सापेक्ष हम दूसरे तत्वों के परमाणु भार को ज्ञात करते हैं। तो प्रारंभ में हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और बाद में कार्बन 12 को सापेक्षिक परमाणु भार ज्ञात करने के लिए प्रयोग में लाया गया। तो किसी भी एक तत्व के जो विभिन्न समस्थानिक हैं वो प्रकृति में अलग-अलग रूपों में पाए जाते हैं।
और ये समझने में प्रयास करते हैं हम कि अधिकांश तत्वों के जो परमाणु भार होते हैं ये पूर्णांक में नहीं होते हैं। तो सापेक्षिक परमाणु भार के द्वारा हम ये सारी चीज़ें समझ सकते हैं। जैसे कि हम एक उदाहरण लेते हैं क्लोरीन का। क्लोरीन के दो समस्थानिक है, क्लोरीन 35 और क्लोरीन 37। तो जो दो समस्थानिक हैं ये प्रकृति में अलग-अलग मात्रा में पाए जाते हैं। जैसे कि क्लोरीन 35 जो है वो प्रकृति में 75% और क्लोरीन 37 जो है वह प्रकृति में 25% पाया जाता है। तो हम इसमें जब औसत परमाणु भार ज्ञात करेंगे यानी क्लोरीन के लिए तो वह कितना होगा, तो 75 गुणा यहाँ हमने किया 35, क्योंकि जो क्लोरीन है, क्लोरीन 35 जो है वह प्रकृति में 75% होता है, तो हम इसे इस तरह से ज्ञात कर सकते हैं 75 गुणा 35 बटे में लिखते 100, प्लस करेंगे और दूसरा जो क्लोरीन का समस्थानिक है यानी क्लोरीन 37 वह प्रकृति में 25% है, तो 25 गुणा सैंतीस बटा सौ। तो इसको हल करने के बाद जो सापेक्षिक परमाणु भार हमें ज्ञात होता है वह पूर्णांक में नहीं है यानी 35.5। तो क्लोरीन का जो परमाणु भार है वह 35.5 यूनिफाइड मास यानी स्मॉल you के रूप में व्यक्त किया जाता है और यही मान्य होता है। तो बहुत सारे दूसरे अन्य तत्व भी हैं जिनके अलग-अलग समस्थानिक अलग-अलग प्रतिशत मान के रूप में प्रकृति में पाए जाते हैं और उनके आधार पर ही किसी भी तत्व के परमाणु भार को निकाला जाता है और इसे ही हम सापेक्षिक परमाणु भार कहते हैं, क्योंकि एक ही तत्व के अलग-अलग रूप अलग-अलग प्रतिशत के रूप में प्रकृति में उपलब्ध हैं, तो निश्चित रूप से उनका जब हम परमाणु भार ज्ञात करेंगे तो वह कहीं ना कहीं पूर्णांक नहीं भी हो सकता है और पूर्णांक हो भी सकता है। तो इन्हीं, अ, क्र-, इसी क्रम में हम विभिन्न तत्वों के परमाणु भार को एक बार सारणीबद्ध तरीके से देख लेते हैं। जैसे हाइड्रोजन जो है इसका जो परमाणु क्रमांक है वो 1 है, तो यहाँ हम इस सारणी में 1 से लेके 20 तक जितने भी तत्व हैं उनका परमाणु भार देखेंगे। तो हाइड्रोजन का क्रमांक तो 1 है लेकिन इसका भार एक दशमलव शून्य शून्य आठ होता है। हीलियम परमाणु क्रमांक 2, इसमें चार दशमलव शून्य शून्य तीन है। इसी तरह लिथियम, इसमें परमाणु क्रमांक 3 है और इसमें जो परमाणु भार है वो है छः दशमलव नौ चार एक। बेरिलियम परमाणु क्रमांक 4 और इसमें जो द्रव्यमान है वो होता है नौ दशमलव शून्य एक दो। बोरॉन का परमाणु क्रमांक है 5 और इसमें जो द्रव्यमान संख्या है वो है दस दशमलव आठ एक।
कार्बन परमाणु क्रमांक छः होगा और बारह दशमलव शून्य एक इसका परमाणु भार है। नाइट्रोजन परमाणु संख्या सात और इसमें द्रव्यमान संख्या है चौदह दशमलव शून्य एक। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि जैसे बारह दशमलव शून्य एक है तो साधारणतः जब भी हम कार्बन के लिए परमाणु भार लिखते हैं तो हम शून्य एक को नगण्य मान लेते हैं, उसे बारह लिखते हैं। नाइट्रोजन के लिए भी जब हम द्रव्यमान संख्या लिखते हैं तो चौदह दशमलव शून्य एक ना लिख करके चौदह ही लिख लेते हैं। जैसे हाइड्रोजन के लिए भी हम एक दशमलव शून्य शून्य आठ ना लिखकर कई जगह एक लिख लेते हैं। वास्तव में जो इसकी द्रव्यमान संख्या है वह चौदह दशमलव शून्य एक ही होती है नाइट्रोजन के लिए और कार्बन के लिए बारह दशमलव शून्य एक ही होती है। अब हम आते हैं ऑक्सीजन पर। तो ऑक्सीजन का जो द्रव्यमान संख्या है वो है सोलह और परमाणु क्रमांक तो आठ है। फ्लोरीन के लिए परमाणु क्रमांक नौ और द्रव्यमान संख्या है उन्नीस। इसी प्रकार नियॉन के लिए परमाणु क्रमांक है दस और द्रव्यमान संख्या है बीस दशमलव एक आठ। तो यहाँ पर भी जब नियॉन के लिए द्रव्यमान संख्या लिखी जाती है तो वो बीस लिखी जाती है, दशमलव एक आठ को यहाँ नगण्य कर लेते हैं। सोडियम सोडियम की जो द्रव्यमान संख्या है वो बाईस दशमलव नौ नौ है। तो प्रायः जगह पर हम जो सोडियम है इसकी द्रव्यमान संख्या को तेईस लिख लेते हैं क्योंकि यह बाईस दशमलव नौ नौ है। सोडियम के लिए जो परमाणु संख्या है वो है ग्यारह। मैग्नीशियम का जो परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या है वो है बारह और इसमें जो द्रव्यमान संख्या है वो है चौ चौबीस दशमलव तीन एक। एल्यूमिनियम के लिए द्रव्यमान संख्या यहाँ पर है छब्बीस दशमलव नौ आठ, चूँकि छब्बीस दशमलव नौ आठ को भी पूर्णांक मान के सत्ताईस करके हम प्रयोग में लाते हैं क्योंकि यह सत्ताईस के काफ़ी करीब है। और एल्यूमिनियम के लिए जो द्रव परमाणु संख्या है वो है तेरह। इसी प्रकार सिलिकॉन के लिए परमाणु संख्या चौदह है और सिलिकॉन के लिए जो द्रव्यमान संख्या है वह अट्ठाईस दशमलव शून्य नौ। तो हम यहाँ पर जब सिलिकॉन की बात करेंगे, द्रव्यमान संख्या सिलिकॉन की बात करेंगे तो हम अट्ठाईस ही लिख सकते हैं। फास्फोरस जो है इसका जो परमाणु क्रमांक है वो है पंद्रह और इसके लिए द्रव्यमान संख्या जो है वो दशमलव के रूप में लिखी हुई है तीस दशमलव नौ सात। तीस दशमलव नौ सात को हम इकतीस लिख देते हैं, थर्टी वन लिख लेते हैं फास्फोरस के लिए। इसी प्रकार जो सल्फर है, सल्फर के लिए परमाणु संख्या है सोलह और इसकी द्रव्यमान संख्या है बत्तीस दशमलव शून्य सात। क्लोरीन जो है इसकी द्रव्यमान संख्या पैंतीस दशमलव पाँच, जैसा कि हमने ज्ञात भी किया अभी कि कैसे ये पैंतीस दशमलव पाँच आता है, लेकिन वास्तव में ये पैंतीस दशमलव चार पाँच होता है जिसे हम पैंतीस दशमलव पाँच के रूप में लिखते हैं। क्लोरीन का जो परमाणु संख्या है वो है सत्रह।
आर्गन, आर्गन के लिए परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या 18 है और आर्गन के लिए जो द्रव्यमान संख्या है वो है उनचालीस दशमलव नौ पाँच। इसे भी उनचालीस दशमलव नौ पाँच न लिखकर 40 लिखकर हम प्रयोग में लाते हैं। पोटेशियम जो है इसका जो द्रव्यमान संख्या है वो है उनचालीस दशमलव एक, तो उनचालीस दशमलव एक न लिखकर हम इसे उनचालीस लिखते हैं। और पोटेशियम के लिए परमाणु संख्या 19 होती है। कैल्शियम के लिए भी जो परमाणु संख्या है उसे हम 20 लिखते हैं और जो द्रव्यमान संख्या है वह भी दशमलव के रूप में हमें प्राप्त होती है चालीस दशमलव शून्य दो, लेकिन दशमलव शून्य दो को यहाँ भी हम नगण्य मान सकते हैं। कैल्शियम के लिए जब भी हम देखते हैं तो उसकी द्रव्यमान संख्या जो है 40 होती है और परमाणु संख्या जो है वो 20 होती है। तो इस प्रकार हमने ये जानने का प्रयास किया कि कैसे किसी भी तत्व में जो द्रव्यमान संख्या होती है वह पूर्णांक हो भी सकती है और पूर्णांक नहीं भी हो सकती है। तो कई तत्वों में हमने देखा कि उसे हम पूर्ण अंक के रूप में भी चेंज करके प्रयोग में लाते हैं। तो कार्बन के जो समस्थानिक होते हैं, कार्बन के समस्थानिक में आ, हम देखते हैं कार्बन 14 और नाइट्रोजन 14। इसमें अगर हम देखें तो दोनों जगह पर अगर हम कार्बन 14 और कार्बन, कार्बन 14 और नाइट्रोजन 14 को देखें तो दोनों में आप देखिए कि परमाणु संख्या जो है इसमें दोनों के लिए कार्बन के लिए परमाणु संख्या जो है वो 6 है और नाइट्रोजन के लिए परमाणु संख्या 7 है, लेकिन दोनों में हम देख रहे हैं कि 14 जो है इसका द्रव्यमान संख्या है। तो अब यहाँ पर एक नया पद आता है जिसमें हम देख रहे हैं कि भिन्न-भिन्न तत्वों के परमाणु, चूँकि अगर हम परमाणु संख्या अलग देख रहे हैं किसी तत्व में तो निश्चित रूप से वे दो भिन्न तत्व होंगे, क्योंकि किसी भी तत्व की जो पहचान होती है वह उसके प्रोटॉनों की संख्या या उसमें जो परमाणु संख्या है उसके आधार पर ही होती है। जब हम कार्बन 14 या नाइट्रोजन 14 की बात करते हैं तो कार्बन 14 में कार्बन की परमाणु संख्या 6 है और नाइट्रोजन 14 में भी नाइट्रोजन की परमाणु संख्या को ही हम देखेंगे तो वो 7 है। तो ये दोनों तत्व में परमाणु संख्या में भिन्नता देखने को मिलती है, लेकिन इन दोनों तत्वों में द्रव्यमान संख्या जो है वो समान है। तो ये एक दूसरे के समभारिक कहे जाते हैं। तो ये एक दूसरे के समभारिक या आइसोबार होते हैं, यानी कार्बन 14 और नाइट्रोजन 14। ऐसे ही कई दूसरे और तत्व हैं जो एक दूसरे के समभारिक होते हैं। जब हम बात करते हैं कैल्शियम एवं आर्गन की, तो कैल्शियम के लिए आप देखिए कैल्शियम का जो परमाणु भार है वह 40 है और आर्गन जो है उसका भी परमाणु भार जो है वो 40 है लगभग। तो दोनों में हम देख रहे हैं आर्गन और कैल्शियम जो है वो दोनों ही एक दूसरे के समभारिक होंगे।
क्योंकि आर्गन का जो परमाणु क्रमांक है वह 18 है और कैल्शियम का जो परमाणु क्रमांक है वह 20 है। तो ये दोनों तत्व एक दूसरे के समभारिक या आइसोबार्स होते हैं, क्योंकि इनमें परमाणु संख्या में भिन्नता है, लेकिन परमाणु भार जो है वो दोनों का समान है। तो इस तरह से हमने ये समझा कि समस्थानिक क्या होंगे, एक ही तत्व के अलग-अलग रूप जिनमें परमाणु संख्या समान होगी लेकिन परमाणु भार अलग-अलग होगा, इसे हम समस्थानिक या आइसोटोप्स कहेंगे। दूसरी तरफ हमने देखा कि भिन्न-भिन्न तत्व जिनकी परमाणु संख्या अलग-अलग होगी लेकिन उनमें परमाणु भार समान होगा, ये एक दूसरे के समभारिक या आइसोबार्स कहे जाते हैं। अब हम कुछ प्रश्नों को हल करके देखेंगे कि यदि मान लीजिए एक परमाणु है जिसकी परमाणु संख्या 15 है और द्रव्यमान संख्या 31 है, तो यदि प्रश्न आता है कि उसमें उपस्थित अपरमाणु कणों की संख्या क्या होगी, तो जब हम अपरमाणु कणों की संख्या की बात करते हैं तो उसमें प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन तीनों की बात करेंगे। तो जब हमने देखा कि इसमें परमाणु संख्या है 15, तो जब परमाणु संख्या 15 है यानी प्रोटॉन की संख्या भी होगी 15 और इलेक्ट्रॉन की संख्या भी होगी 15। अब तीसरा जो अपरमाणु कण है वो है न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन की संख्या को ज्ञात करने के लिए हमने फॉर्मूला पढ़ा था, द्रव्यमान संख्या से हम घटाते हैं परमाणु संख्या को या प्रोटॉनों की संख्या को। तो द्रव्यमान संख्या यहाँ पर 31 है और प्रोटॉन की संख्या यानी कि परमाणु संख्या जो है वो है 15। तो 31 से हम 15 घटाते हैं तो तीसरा जो अपरमाणु कण है जिसे हम न्यूट्रॉन कहते हैं, तो न्यूट्रॉन की संख्या हो गई 16। तो इस प्रकार हम किसी भी तत्व के यदि परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या दी हुई है तो उसके अपरमाणु कणों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। अब यदि हम बात करें अलग-अलग कोशों की, यदि कुछ ऐसे भी प्रश्न बनते हैं कि यदि अलग-अलग कोश दिया है, जैसे के कोश है और एल कोश है, उसे कह रहे हैं कि वो भरा हुआ है और एम कक्षा में केवल 2 इलेक्ट्रॉन हैं। जैसे एक प्रश्न है कि के एल एम, मान लीजिए 3 कोश है किसी भी परमाणु में, कह रहे हैं कि के और एल जो है वो पूरी तरह से भरा है और एम कक्षा जो है उसमें 2 इलेक्ट्रॉन है। तो हमने ये पढ़ा है कि के कोश यदि पूरी तरह से भरा है, निश्चित रूप से उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या 2 होगी। एल भी यदि पूरी तरह से भरा है तो उसमें इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या 8 होगी और एम कक्षा में दी हुई है इलेक्ट्रॉनों की संख्या 2 प्रश्न के आधार पर, तो इसमें एम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो गई 2। तो पहले कोश में के में हो गया 2, एल में हो गया आठ और एम में हो गया दो, तो दो आठ दो यानी टोटल इलेक्ट्रॉन इसमें हो गए बारह। तो बारह किस तत्व का परमाणु क्रमांक होता है? मैग्नीशियम का। तो इस तरह से हमें एक से बीस तक के यदि परमाणु संख्या पता है तो हम इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वाले प्रश्नों को भी हल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने ये जाना कि परमाणु के केंद्र में जो है वो नाभिक होता है और अधिकतम जो किसी परमाणु का भार होता है वह उसके नाभिक में ही उपस्थित होता है और नाभिक के चारों तरफ जो दूसरे कण होते हैं इन्हें हम इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, जिसे हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में बहुत अच्छी तरह से समझा। तो हमने ये देखा कि परमाणु में किस तरह से इलेक्ट्रॉनों का वितरण होता है और इस वितरण के आधार पर हम किसी भी परमाणु के, अ, परमाणु संख्या के आधार पर परमाणु संख्या को भी बता सकते हैं। तो किसी भी परमाणु में जितने भी प्रोटॉन होते हैं उतनी ही संख्या में इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं जब हम उदासीन परमाणु की बात करते हैं। इस अध्याय में हमने कई शब्दों को जाना, तो इन मुख्य शब्दों को हम एक बार देखेंगे। कौन-कौन से मुख्य शब्द हैं, जैसे कक्ष है, कोश है जिसे हम ऑर्बिट या शेल भी कहते हैं, परमाणु संख्या है जिसे हम एटॉमिक नंबर कहते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे शब्दों के बारे में हम समझेंगे। इस अध्याय में हमने बहुत सारी चीज़ों को सीखा, समझा। तो हम अब ये जानने का प्रयास करेंगे पूरे पाठ में हमने क्या-क्या सीखा, इसे हम समझते हैं।